वक्ती बड़ी खबर आपको बता दें, एक्स्प्रेस वे की जमीनों की अधिक रहेन और मुआज़े को लेकर योगी सरकार आक्शन में आ गई मुख्य बंती ने दस दिलों के जिलाधिकारियों को चिठी लिखकर आगरा लखनोवे एक्स्प्रेस में की जमीनों और मुआज़ों की जांच की आदेश दिये हैं पिछले 11 महीने में हुई जमीन खरीद के हर मामले की रिपोर्ट उनने मांगी है जिलाधिकारियों के जांच दाइरे में एक्स्प्रेस में की किनारे करीब 230 गाउं आएंगे आरोप ये भी है कि कुछ खास लों को फायदा पहुँचाने के लिए उनकी प्रेशी वारी जमीन को रिहाईशी जमीन की श्रेडी में दिखाया गया ताकि उन्हें सरकार से जाड़ा मुआवजा मिल सके तो अब जांच के आदेश योगी सरकार ने दे दिये हैं जिलाधिकारी हैं उन्हें नोटस भेज दिया गया है दस जिलों के डियम को ये चिथी लिखी गई है और उनसे कहा गया है कि जांच में भरपूस सर्योग करें किस तरह से जमीन में मुआवजा दिया गया आगरा लखनों एक्सप्रेस हाइवे पर मुआवजे में गड़बडी की शिकायत लिए उतके बाद अब इस पर जांच होगी और जल रिपोर्ट सौपनी होगी फिशी की जमीन को रिहाइशी दिखाने का आरोप लगा है ताकि जादा मुआवजा मिल सके और अब इसी की जाँच की जाएगी कि आखिरकार ऐसा कैसे किया गया आगरा लखनों एक्सप्रेस वे की जमीन की जाँच और जानकारी के साथ कुमार अबशेख हमाई समवाता इस वक्त हमाई साज उड़ गए है कुमार पहले तो जो बिल्डर से इनके प्रोजेक्स रद किये गए क्योंकि आवं अंटन में गरबड़ी की गई थी आप ये मुआवजे की बात भी सामने आ रही है इस वर जाँच के आदेश दिये गए देखे निया यह मामला लखनव अगरा एक्स्प्रस में का है जिसके दस जिलों के डियम को बकाइदा चित्थी सेजी गई है कि किस तरीपे से फिक्स 18 महिनों में जो जमीनों के बदले गए है यूज़ खास करके रहायसी यूज़ बताये गए जिसके कि तकरीबन धाइस औ जिनके किसानों का दावा है कि उन्हें जितना मौाजा मिलना चाही था उतना नहीं मिल पाया है और इस वज़े से कई शिकाय से मुक्षमंत्रिस कारयले पहुंची थी और उसके बाद तकरीबन दस जीम को जो कि उस एक्स्प्रस्वे के आसपास जो बगल के जिले हैं वहां जाच की तरफ यह बढ़ रहा है और कहीं नगहीं सरकार को लगता है कि इसमें कुछ खामिया है बड़ी चूख हुई है या कुछ इसमें सोची समझी चीजे हुई है इसके बाद इसकी जाच कराई जा रही है झाल